Hello student, welcome to my class. तो आज हम करने वाले हैं exercise chapter number 2 nutrition in animal. तो कैसे हैं आप सभी? आई होप सभी अच्छे होंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट बैक टू बैक। देखिए फिल इन द ब्लैंक्स में हमसे कहा गया है कि the main step of nutrition in humans. देखिए ह्यूमंस में न्यूट्रिशन के मेन स्टेप क्या होंगे कि सबसे पहले इंजेशन होता है, खाने को ग्रहण करना, उसके बाद डाइजेशन होगा, फिर एब्जॉर्प्शन होगा, उसके बाद एसिमुलेशन होगा, यूटिलाइजेशन फूड का, उसके बाद होगा इजेशन, जो अनडाइजेस्टेड पार्ट होता है वो बाहर निकाल दिया जाता है। ठीक है, अब हम सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए सेकंड क्वेश्चन हमसे कहता है कि द, uh, सेकंड है the big largest gland in the human body, liver है। ठीक है, the stomach release hydrochloric acid and digestive juice. The inner wall of small intestine has many finger like outgrowths. मैंने बताया था विली काम क्या होता है, सरफेस एरिया बढ़ा देता है स्मॉल इंटेस्टाइन का, ताकि एब्जॉर्प्शन जो होगा ज़्यादा से ज़्यादा एब्जॉर्प्शन हो सके फूड का। तो अमीबा आ जाते हैं नेक्स्ट पर। Amoeba digest its food in the food vacuoles. मैंने अभी बताया था आपको लेक्चर नंबर 3 में हम इसको डिस्कस कर चुके हैं किस तरीके से अमीबा में डाइजेशन होता है। तो आपको अगर कोई डाउट हो तो एक बार लेक्चर नंबर 3 को देख लीजिएगा। चलिए अब आते हैं टिक द करेक्ट। देखिए digestion of starch, digestion of starch starts in the stomach. देखिए जो स्टार्च का डाइजेशन होता है वो स्टोमक में स्टार्च, अ, स्टार्ट हो जाता है, ये बात बिल्कुल गलत है। ठीक है, the tongue help in mixing food with saliva, बिल्कुल सही बात है। जो हमारी जीभ है वो हमारे भोजन के अंदर लार को मिलाने का काम करती है। Gall bladder temporary store bile, जी बिल्कुल, जो गाल ब्लेडर के अंदर बाइल होता है, बाइल जूस जो आता है वो लीवर से आता है, तो वो केवल टेम्परेरी स्टोर होता है, उसको वो स्मॉल इंटेस्टाइन में भेज देते हैं, वहीं पे आके वो ख़त्म हो जाता है, फिर, फिर दोबारा लीवर में बनेगा, फिर स्टोर होगा, तो टेम्परेरी स्टोर है, परमानेंट कोई स्टोरेज नहीं है इसका। अब आता है बात, अ, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, the ruminant bring back swallowed grass into their mouth and chew it for some time. तो ये बात तो एकदम सही है, जो रूमिनेंट्स होते हैं एक साथ घास को निगल जाते हैं और फिर दोबारा उसको चबाते रहते हैं कुछ समय बाद। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 3 पर। क्वेश्चन नंबर 3 है टिक द करेक्ट। तो fat is completely digested in the, देखिए फैट का जो डाइजेशन होता है मैंने बताया था वाइल करेगा तो वाइल आएगा स्मॉल इंटेस्टाइन में। इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट के बारे में जो हम डिस्कस किया था human digestive system, uh, system lecture number 1। ठीक है, तो यहाँ क्या आएगा फिर इसका ऑप्शन, करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, स्मॉल इंटेस्टाइन।
आओ देखते हैं बी को। Water from the undigested food is absorb mainly in. देखिए वाटर का जो एब्जॉर्प्शन होता है वो लार्ज इंटेस्टाइन में होता है। वाटर और साल्ट्स और मेडिसिन वगैरह जो भी हम लेते हैं उन सब का एब्जॉर्प्शन हमारी लार्ज इंटेस्टाइन में होता है। चलिए कॉलम को मैच करते हैं, फटाफट आगे की तरफ बढ़ते हैं। कार्बोहाइड्रेट्स, देखिए कार्बोहाइड्रेट्स जो टूटता है वो टूटता है शुगर में। प्रोटीन जो होते हैं वो अमीनो एसिड के बने होते हैं तो टूटेंगे भी अमीनो एसिड में। फैट जो होते हैं वो फैटी एसिड्स एंड ग्लिसरॉल में टूट जाते हैं। तो इस तरीके से जो अगर इनके मैच की बात करें तो मैच इस तरीके से बनता है इनका मैच। ठीक है, किसी को कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा क्योंकि लेक्चर थोड़ा फास्ट होता जा रहा है। हाँ, question number five, what are villi. Villi के बारे में अभी आपको बताया गया था। विली क्या हो गए, आउटग्रोथ या फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होते हैं जो स्मॉल इंटेस्टाइन में निकलते हैं। इनका काम क्या होता है, सरफेस एरिया को बढ़ा देते हैं जिससे एब्जॉर्प्शन जो होता है वो ज़्यादा होगा, फूड का एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगा। ठीक है, आई होप आपके समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है where is the bile produce. देखिए बाइल कहाँ प्रोड्यूस होता है। Which component of the food does it help to digest. Which component of the food, कौन से कंपोनेंट फूड के कौन से कंपोनेंट को ये डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है। तो मैंने बताया था कि बाइल जो प्रोड्यूस होता है वो लीवर में होता है जो कि लार्जेस्ट ग्लैंड है ह्यूमन की। और बाइल को सीक्रेट करने के बाद में बाइल जाके स्टोर होता है गाल ब्लेडर में। तो बाइल का जो काम होता है वो फैट का डाइजेशन करना होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है name the type of carbohydrate that can be digest by ruminant. देखिए आ गया रूमिनेंट्स वाला। तो लेक्चर नंबर टू जिसमें हमने पढ़ा था digestion in grass eating animal, वहाँ आपको एक क्लियरिफिकेशन हो जाएगा इस क्वेश्चन का आसानी से। लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर भी आपको इसको पूरा का पूरा सॉल्यूशन प्रोवाइड। देखिए जो सेलुलोज होता है, सेलुलोज नाम का कार्बोहाइड्रेट होता है जो कि रूमिनेंट्स जिसको डाइजेस्ट करते हैं और ह्यूमन उसको डाइजेस्ट नहीं कर पाते, क्योंकि रीज़न ये होता है क्योंकि रूमिनेंट्स के अंदर क्या होते हैं, एक लार्ज सेक लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको रूमन बोलते हैं। ये रूमन जो होता है बिटवीन इसोफेगस और स्मॉल इंटेस्टाइन के बीच में होता है। इसके अंदर बैक्टीरियाज पाए जाते हैं। ये बैक्टीरिया सेलुलोज के डाइजेशन में हेल्प करते हैं, जबकि जो ह्यूमंस होते हैं ह्यूमंस के अंदर इस तरह के कोई बैक्टीरिया नहीं पाए जाते, इसीलिए ह्यूमंस जो होते हैं वो घास को डाइजेस्ट नहीं कर सकते, यानी कि सेलुलोज को डाइजेस्ट नहीं कर पाते। Why do we get instant energy from glucose. Glucose से हमें इंस्टेंट एनर्जी कैसे प्राप्त हो जाती है, क्यों प्राप्त होती है? तो in the cell glucose break down with the help of oxygen into carbon dioxide and water and energy is release. क्योंकि होता ये है कि ग्लूकोज जो होता है हमारी कोशिकाओं में ऑक्सीजन की सहायता से टूट जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड वाटर और एनर्जी रिलीज़ कर देता है, और एनर्जी रिलीज़ करेगा तो हमें इंस्टेंट एनर्जी मिलेगी ही मिलेगी। ठीक है, चलिए जी आगे की तरफ बढ़ते हैं। Question number 9, which part of digestive canal is involve in. देखिए एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड, फूड का एब्जॉर्प्शन कहाँ होगा? स्मॉल इंटेस्टाइन में फूड का एब्जॉर्प्शन होता है। और च्यूइंग ऑफ फूड, खाना कहाँ चबाया जाता है? मुंह में या बकल कैविटी में। अब killing of bacteria, stomach, stomach के अंदर जो जूस सीक्रेट होता है, एच सी एल एसिड बनता है, वो बैक्टीरिया को किल कर देता है। कंप्लीट डाइजेशन, डाइजेशन जो पूरी तरीके से होता है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। और फॉर्मेशन ऑफ फीसेस, तो जो फीकस का फॉर्मेशन होता है वो होता है हमारा लार्ज इंटेस्टाइन में। आई होप आपके समझ में आ रहा होगा। अगर कोई डाउट रह जाता है तो प्लीज़ कमेंट करना बिल्कुल ना भूलना, क्योंकि जब तक आप मुझे नहीं बताएंगे तब तक मैं आपके डाउट को क्लियर नहीं करा पाऊँगा। ठीक है, what, uh, write one similarity and, uh, one difference between nutrition in amoeba and human being. देखिए एक तो सिमिलैरिटी बतानी है और एक डिफरेंस बताना है। तो द बेसिक सिमिलैरिटी की अगर बात करें तो basic of, uh, digestion of food and release energy is the same in amoeba as well as human being. देखिए डाइजेशन का जो मुख्य उद्देश्य है क्या है? फूड को पचाना और उससे एनर्जी को प्राप्त करना। तो वो अमीबा हो या ह्यूमन हो, दोनों में सेम है, दोनों में ही फूड को डाइजेस्ट किया जाता है और उससे एनर्जी को ली जाती है और वो एनर्जी हमारी वृद्धि और शरीर के रखरखाव में काम आती है। तो यहाँ पर भी क्या होता है, सिमिलैरिटी यही होती है कि फूड जो होता है वो एज ए होल होता है, कॉम्प्लेक्स फॉर्म में होता है, उसको सिंपल फॉर्म में तोड़ा जाता है, तब उसका एब्जॉर्प्शन होता है। तो सेम जो हमारा ये अमीबा है, जैसे हम ह्यूमंस में होता है, सेम वैसे ही अमीबा के अंदर भी फूड जो होता है वो स्मॉल पार्ट्स में या सिंपलर फॉर्म में तोड़ा जाता है और एब्जॉर्प्शन होता है। और एब्जॉर्प्शन होने के बाद में वो जैसे बॉडी से वहाँ बाहर निकालते हैं वैसे ही बॉडी से यहाँ बाहर निकाला जाता है। अब बात आता है डिफरेंस की। तो डिफरेंस की अगर मैं बात करूँ तो digestion process in amoeba is simple while in human it is complex process. देखिए ह्यूमन के अंदर डाइजेशन प्रोसेस जो है एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, जबकि अमीबा के अंदर सिंपल है, क्योंकि अमीबा के अंदर कोई भी प्रॉपर डाइजेस्टिव सिस्टम है ही नहीं, कोई भी प्रॉपर डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं है। लेकिन ह्यूमन के अंदर एक कॉम्प्लेक्स डाइजेस्टिव सिस्टम है। The process of ingestion, ingestion and egestion are also quite different. दोनों में इंजेशन और इजेशन का जो प्रोसेस है बिल्कुल अलग है। तो ये भी आपको पता है कि यहाँ फूड वैक्यूल्स के अंदर फूड को ग्रहण किया जाता है, जिसको, आ, जो रिसीव, आ, पकड़ने का, कैप्चर करने का काम जो होता है सूडोपोडिया का होता है। झूठे पैर, फॉल्स फीट, खाने को ले लिया जाता है, फूड वैक्यूल के अंदर खाना आ जाता है और वहाँ पे एंजाइम्स का, डाइजेस्टिव जूस का सीक्रेशन होगा, डाइजेशन होगा, एब्जॉर्प्शन होगा और जो वेस्ट पदार्थ होगा वो बाहर, बॉडी से बाहर हो जाता है।
ठीक है, आई होप आपके समझ में आ गई होगी वन सिमिलैरिटी और वन डिफरेंस। अब कॉलम को मैच कर लेते हैं। देखिए सलाइवरी ग्लैंड, ये सलाइवरी ग्लैंड का काम तो सलाइवा का सीक्रेशन ही होता है जी। सलाइवा को सीक्रेट करेंगे, saliva secretion. Stomach acid release करता है, लीवर बाइल जूस का रिलीज करेगा, रेक्टम के अंदर जो होगा रिलीज ऑफ फीसेस। और स्मॉल इंटेस्टाइन की बात करें तो डाइजेशन इज कंप्लीटेड, यहाँ पे पूरी तरीके से डाइजेशन हो जाता है। और लार्ज इंटेस्टाइन में absorption of water and storage of undigested food. ठीक है, चलिए अब ये लेबल डायग्राम है, इसको आपको खुद से लेबल करना होगा, बुक में आप लेबल कर देना इसको, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए सभी पार्ट्स के नाम आपको पता ही है। ये लीवर है, ये इसके नीचे इसका स्ट्रक्चर गाल ब्लेडर, ये आपका स्टोमक होता है सेक लाइक स्ट्रक्चर, यहाँ, अ, नोब्स पैंक्रियास, इसके बाद कॉइल्ड फॉर्म हो गई ये स्मॉल इंटेस्टाइन, और ये है आपकी लार्ज इंटेस्टाइन, इसका नीचे वाला भाग रेक्टम, जहाँ फूड अनडाइजेस्टेड फूड जो होता है वो इकट्ठा होता है और एनस से बाहर निकाल दिया जाता है। ठीक है, इसको लेबल करना है आपको। अब आता है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कहता है can you survive only on raw leafy vegetable grass. क्या आप सर्वाइव कर सकते हैं केवल आपको अगर पत्तियाँ दी जाए, वेजिटेबल्स दी जाए तो? Raw leafy vegetables and grass rich in cellulose. देखिए रॉ वेजिटेबल, रॉ कच्ची पत्तियाँ और जो सब्जियाँ हैं, घास हैं, ये सब में सेलुलोज की मात्रा ज़्यादा है। A type of carbohydrate. Many animals including human can not digest cellulose because they do not have enzyme and certain type of bacteria which can digest cellulose. क्योंकि बहुत सारे जानवर और ह्यूमंस जो होते हैं वो इस सेलुलोज को डाइजेस्ट नहीं कर सकते, क्योंकि उनके अंदर ना तो उस तरह के एंजाइम है ना ही वो बैक्टीरिया है। We can not survive by taking vegetables in raw form. हम लोग जीवित नहीं रह सकते, सर्वाइव नहीं कर सकते केवल लीफी वेजिटेबल्स या और सब्जियां लेकर। That is why we boil और cook vegetables which break down cellulose into simpler carbohydrate. यही कारण है कि हम जो सब्जियां होती हैं उनको बॉयल करते हैं, हाँ, बॉयल करते हैं, सब्जियों को बनाया जाता है, कुक किया जाता है, क्योंकि उसके अंदर जो सेलुलोज है वो सिंपलर कार्बोहाइड्रेट्स में टूट जाए। We can only survive by taking in vegetable in boiled और कुक्ड फॉर्म। हम कब तभी सर्वाइव कर सकते हैं जब हम वेजिटेबल सब्जियां को बॉइल्ड उबाल कर या कुक्ड कर कर अच्छी तरीके से पका कर खाएं। आई होप आपके समझ में आया होगा। इसी के साथ ये हमारी एक्सरसाइज फिनिश होती है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, take care, keep watching the video. Thank you, thank you so much.